एमआईडीसी थाना क्षेत्र में नागरिकों की सतर्कता से बड़ी वारदात टल गई। एक युवक बच्चे को कोल्ड ड्रिंक और कुरकुरे दिलाने के बहाने अपने साथ निर्जन स्थान पर ले गया। बच्चे पर अत्याचार के प्रयास में था, लेकिन नागरिकों ने उसे देख लिया। पूछताछ में संतोषजनक जवाब नहीं दे पाया। पब्लिक ने उसकी जमकर धुलाई की और घटना की जानकारी पुलिस को दी। पुलिस ने आरोपी युवक सिद्धार्थनगर उत्तर प्रदेश निवासी सोनू छेड़ी यादव को गिरफ्तार कर लिया है। झंडा चौक राजीव नगर निवासी लालसा मनोहर रवानी की शिकायत पर मामला दर्ज किया गया। सोनू करीब सप्ताह भर पहले ही यूपी से मजदूरी करने के लिए Nagpur आया था। गजानन नगर इलाके में उसने एक कमरा भी किराए पर लिया था। लालसा और उनके पति मनोहर परिसर में अपनी चाय नाश्ते की दुकान चलाते हैं। सोनू ने भट्टी में शराब पी, लालसा की दुकान पर बैठकर नाश्ता किया। इस दौरान लालसा का बेटा चिंटू पास ही खेल रहा था। सोनू ने उससे बातचीत की, उसे चॉकलेट, कोल्ड ड्रिंक और कुरकुरे दिलाने के बहाने अपने साथ चलने को कहा। माता पिता काम में व्यस्त थे। चिंटू उसके साथ चल दिया। सोनू चिंटू को राजीव नगर वागधरा के नाले के पास निर्जन स्थान पर ले गया। स्थानीय नागरिकों को उसकी गतिविधि संदेहास्पद लगी। कुछ लोगों ने सोनू का पीछा किया। वह बच्चे को बहला फुसलाकर कपड़े उतार रहा था। तभी लोगों पर नजर पड़ी और वापस जाने लगा। नागरिकों ने उसे रोककर पूछताछ की। सोनू अलग अलग बातें बनाने लगा। नागरिकों ने सोनू को पीटना शुरू कर दिया। इसी दौरान कुछ लोगों ने पुलिस को जानकारी दी। खबर मिलते ही इंस्पेक्टर दिनेश लबड़े और पीएसआई रामलोड अपने दल के साथ मौके पर पहुंचे। सोनू के खिलाफ विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया। न्यायालय ने उसे पुलिस हिरासत में रखने के आदेश दिए हैं। सही समय पर नागरिकों ने सतर्कता नहीं बरती होती तो बड़ी घटना हो सकती थी।